Hey guys, welcome to AJTODAYC. I am back with another video. जैसे आप लोगों को पता है 3 अक्टूबर को आपका MTS FRI MTS का पेपर हुआ था और उसी पेपर में आपका सॉल्यूशन लेके आया हूँ। एग्जाम डेट आप देख पा रहे होंगे 3 अक्टूबर 2021 की है। फर्स्ट ऑफ ऑल जिन्होंने मुझे पेपर दिया ये FRI MTS का पेपर सॉल्व करने के लिए, उनका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। और मुझे ये पेपर अभी मिला है तो मैं अभी आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ, लेकिन मैं अभी डिस्कशन ज़्यादा नहीं करूँगा। मैं सिर्फ क्या करूँगा आप लोगों के साथ, मैं आपको, आपको आंसर बताऊँगा ताकि लो, आप लोग क्या कर पाओ, अपने आंसर्स चेक कर पाओ, ताकि आप लोग अपने मार्क्स काउंट कर पाओ कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। तो ज़्यादा डिले करे हुए, विदाउट मच डिले स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो आप लोग अपने अपने जल्दी जल्दी अपने आंसर टिक करिएगा, ओके। तो पहले का आंसर आएगा सी 21.6, दूसरे का आंसर आएगा आपका सी that is option D, तीसरे का ऑप्शन है यहाँ पे पूछा है डिफरेंट क्या है, तो प्लूटो अर्थ मार्स क्या एक प्लेनेट है, जबकि प्लूटो क्या है हमारे सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं है। तो इसका आंसर दो तरीके हो सकते थे। देखो जो मून है वो क्या है, एक सैटेलाइट है, जबकि प्लूटो क्या है, एक ड्वार्फ प्लेनेट है, ठीक है, जो पहले हमारे सोलर सिस्टम में था अब नहीं है। यह भी आंसर हो सकता है या प्लूटो होगा या मून होगा। मेरे हिसाब से मून को मैं टिक मार देता हूँ क्योंकि मून एक सैटेलाइट है। लेकिन यहाँ पे ऐसे अगर दूसरे तरीके से अगर आपका जो कमीशन मानता है, कमीशन यहाँ पे प्लूटो भी दे सकता है क्योंकि प्लूटो सोलर, सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं है, लेकिन जो मून है वो सोलर सिस्टम का पार्ट है। लेकिन यहाँ पे प्लूटो अर्थ मार्स क्या लग रहे हैं, मुझे प्लेनेट लग रहा है, तो मैंने इसलिए मून को दिया क्योंकि मून एक सैटेलाइट है। आंसर प्लूटो भी हो सकता है जो ऑफिशियल आंसर की होगी, लेकिन मैं अभी यहाँ पे मून को मान के चल रहा हूँ क्योंकि मून एक सैटेलाइट है जबकि तीनों के तीनों प्लेनेट है। इसको ये आपको सॉल्व करना था तो इसका आंसर जो आएगा फोर्थ का वो आएगा आपका सी, ठीक है। तो आपका फोर्थ का सी आएगा। इसको मैं आपको बाद में जब डिटेल सॉल्यूशन दूंगा तब मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। फिफ्थ का जो आंसर होगा वो ए होगा। इसको भी जब डिटेल सॉल्यूशन करूंगा तब सारे आपको डिटेल मिल जाएंगी। यहाँ पे सिक्स का होगा 61। सेवन्थ का देखो, सेवन्थ का जो आंसर आ रहा है वो दो आ रहे हैं, एक बनेगा आपका क्या बनेगा रिव्यू और एक बनेगा एबल, ठीक है। रिव्यू और एबल अलग अलग करेंगे तो रिव्यूएबल बन रहा है, लेकिन दो शब्द बन पाएंगे इसमें से, तो सेवन्थ का आ जाएगा बी। एट्थ के बारे में बात करेंगे तो एट्थ का बिल्कुल आंसर डी होगा, ठीक है। नाइन्थ के बारे में बात करें तो सुआ होगा। टेंथ के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे जो बन रहा है टेंथ के वो भी दो बन रहे हैं, ठीक है ना। एक बन रहा है आपका सैप, एस ए पी सैप, और एक बन रहा है हायर, ठीक है। सैप और हायर आपका बन रहे हैं, दो वर्ड बन रहे हैं, ओके। इलेवंथ का जो आंसर आ जाएगा वो बी हो जाएगा, दैट इज ऑप्शन ए, ठीक है। बारहवें का, बारहवें का देखो यहाँ पे क्या कर रखा है, इन दोनों को माइनस कर रखा है, J minus C is equal to G, P minus L equal to T, तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो टी आएगा आपका, ठीक है ना। बारहवें का क्या हो जाएगा, डी होगा। ओके गाइस, तेरहवें के बारे में बात करते हैं। हाइग्रो, जो हाइग्रोमीटर होता है, हाइड-, हाइग्रोमीटर होता है वो यहाँ पे हाइड्रोमीटर लिखा है, लेकिन ये गलत है गाइस, यहाँ पे हाइग्रो होना था, ठीक है, not a hydrometer. आप चाहो तो आयोग से कमीशन मतलब वो कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे जो ह्यूमिडिटी को नापता है वो हाइग्रोमीटर होता है, सिस्मोग्राफ जो होता है वो अर्थ को करता है। यहाँ पे स्पेलिंग की मिस्टेक है, ठीक है ना। नेक्स्ट बारे में बात करते हैं, इसमें क्या ऑप्शन है, देखो यहाँ पे जीरो दे रखा है। अगर मैं इसको जो आंसर होगा वो 63 होगा। डिटेल वीडियो में मैं आपको आंसर बता दूंगा किस तरह से 63 आया है। 15 का जो आंसर होगा गाइज वो ऑप्शन होगा आपका ए, जो 15 का आंसर होगा वो क्या होगा आपका ए होगा। 16 के बारे में बात करूँ, ये आपकी पजल थी, पजल को मैं दोबारा सॉल्व कराऊंगा तो आप आंसर आ जाएगा, तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा ए, ठीक है। जो इमीडिएट लेफ्ट होगा जी का वो कौन होगा, ए होगा। पजल को मैं सॉल्व करके दिखा दूंगा आपको। सेवन्थ सेवनटीन का जो होगा वो ऑप्शन ए ही होगा। एटीन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मलेरिया, पायरिया और फिलेरिया क्या होगा बीमारी होगी, लेकिन साइबेरिया का एक जगह है, तो इसमें से डिफरेंट है। यहाँ पे जो ये वाला क्वेश्चन है सच गाइस देखो यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा कर रखा है। जो हैरात का जो फीमेल वर्जन होता है वो हिंड, और स्टैग का जो फीमेल होता है वो कौन होता है, डो, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो 19 का होगा सी। वैसे तो ये होना स्टैग और डो होना चाहिए था, तो हार्ट और हिंड होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे उल्टा कर रखा है इन्होंने, तो इसलिए यहाँ पे आंसर वैसे सी होगा। क्या पता हार्ट और हिंड को इन्होंने मिला रखा है, ठीक है ना। हार्ट हिंड होता है और स्टैग डो होता है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो 19 का सी होना चाहिए था, लेकिन आ, क्या पता कमीशन इस आंसर को गलत भी मान सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे लिखा है द पर्सन कैन टेक, तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो ट्वेंटी का बी आएगा, ठीक है। Which of the following is different from the other. देखो ग्रे फिश, ग्रे फिश होता है एक, क्या होती है फिश होती है, गोल्ड फिश भी एक फिश होती है, बटर फिश भी एक फिश होती है, लेकिन जो सिल्वर फिश होती है ये कीड़े के उसमें होता है, ठीक है ना, ये कीड़ा होता है सिल्वर फिश। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। ट्वेंटी डिफरेंट पूछा तो ट्वेंटी का सी आपको टिक करना है, ठीक है ना। ट्वेंटी टू के बारे में बात करें, पूछ रहा है कि आपका ट्वेंटी टू का आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा आपका डी, तो आप ऑप्शन डी मारेंगे, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का जो होगा फिफ्टी थ्री पॉइंट थ्री बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी फोर का पूछ रहा है, तो ट्वेंटी फोर का जो आंसर आएगा वो कितना आएगा आपका सिक्सटीन, ठीक है। ट्वेंटी फोर का आपका आंसर आएगा सी। ट्वेंटी फाइव की तरफ चलते हैं, पिक आउट द लाइट. इसमें देखिए गाइस लाइट ईयर जो होता है डिस्टेंस की वो होती है, यहाँ पे जो सेकंड है ये टाइम की क्या होती है यूनिट होती है। बाकी जब जो तीनों बाकी तीनों है वो क्या है आपकी डिस्टेंस की यूनिट होती है, बाकी टाइम सेकंड टाइम की जो यूनिट होती है वो सेकंड होती है, इसलिए ट्वेंटी फाइव का C is the correct answer. फिर आपसे पूछा है जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन, तो यहाँ पे पूछा है international year of millets of union general, तो इसका आंसर होना था दो हज़ार तेईस। आपके बात है ग्लूकोमा, ग्लूमो के ग्लूकोमा क्या होता है, ग्लूकोमा हमारी आंखों में एक बीमारी होती है जिससे आपकी रेडनाइस आई होती है, और ये क्या होता है जब हमारी मस्कुलर उसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है तो इंक्रीज इंटरओकुलर प्रेशर, ठीक है ना, इंटरलोकर प्रेशर, तो 27 का ए हो जाएगा, ठीक है। 28 के बारे में अगर बात करें तो रिकॉर्ड ऑफ द ईयर किसको मिला था, तो बेली आइलिश को मिला है, और बियॉन्से जिसने किया है यहाँ पे, तो बियॉन्से क्या था जो सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड पाने वाली महिला है उनका नाम है बियॉन्से, लेकिन जिसको अवार्ड मिला है 2021 का वो है बेली आइलिश, और सबसे ज़्यादा अकेले उसमें रिकॉर्ड पाने वाली महिला का नाम क्या है बियॉन्स, ठीक है। तो लेकिन जो यहाँ पे पूछा ग्रैमी का अवार्ड कौन है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बेली आइलिश। कॉपर सल्फेट क्या होता है, ब्लू विट्रॉल बोलते हैं इसको, ट्वेंटी नाइन ए, ठीक है। थर्टी का क्या आंसर हो जाएगा गाइस, तो थर्टी का आंसर है, मैं बताता हूँ यहाँ पे पूछा हुआ आपसे कि इनमें से डिफरेंट कौन है। देखो कॉपर एक एल मेटल है, मेटल है, मेटल है, लेकिन ब्रास क्या है एक एलॉय है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा एलॉय, थर्टी का डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं थर्टी वन की तरफ। वीएलसी फेमिना अवार्ड जो तो मानसा वाराणसी जिनका नाम था, ये कौन किस किस स्टेट से बिलोंग करती थी, तो ये तेलंगाना से बिलोंग करती थी, हैदराबाद की रहने वाली थी, और ये मिस तेलंगाना भी बनी थी, इसलिए तेलंगाना से ही बिलोंग करती हैं। आर ई एफ क्या है, गवर्नमेंट ने एक राइस एक्सपोर्ट के लिए एक बनाया, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम, जो बिल्कुल सही आंसर है। 32 का सी होना चाहिए। 33 का क्या है, the new built Motera stadium, यह अहमदाबाद में, आपको नरेंद्र मोदी का आपको पता होगा, इनको उद्घाटन किया था नरेंद्र मोदी ने, तो अहमदाबाद में ये, ठीक है। 34 का बात करेंगे, सबसे ज़्यादा 3000 रन बनाने वाले पहला बैट्समैन कौन था 2020 में, तो उसका आंसर है Virat Kohli. Okay, global potato conclave कहाँ हुआ था 2020 का, तो इसका आंसर पूछा ये गांधीनगर में हुआ था, जो बिल्कुल आंसर इन्होंने सही मारा हुआ है। The e book India rediscovered is authored by, देखो इसने लिखा हुआ है कि इंडिया रीडिस्कवर्ड, तो इंडिया रीडिस्कवर्ड जो बुक लिखी थी एक्चुअल में जवाहरलाल नेहरू के उसमें लिखी थी और प्रोफेसर बीबी लाल ने लिखी है। तो 36 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। 37 के बारे में बात करते हैं कोवैक्सीन, तो कोवैक्सीन देखो कोवैक्सीन दो वैक्सीन है, एक कोवैक्सीन है कोविशील्ड है। जो कोवैक्सीन है वो हमें भारत, भारत बायोटेक बना रहा है, और जो कोविशील्ड है, कोविशील्ड ठीक है, वो बना रहा है आपका serum institute of, uh, India private limited. लेकिन यहाँ पे आपको कोवैक्सीन पूछा तो आप मारोगे भारत बायोटेक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें लिखा है कि कौन से एक्ट्रेस है जो जिनको मिला है 2020 के लिए ऑस्कर अवार्ड मिला है, ठीक है, वो कौन थी, तो इनका नाम है रेने ज़ेलवेगर, ठीक है। ओके, 39 के कहते हैं द इंडिया टॉय फेयर, तो इंडिया टॉय फेयर कब से स्टार्ट हुआ? देखो इंडिया टॉय फेयर जो 2021 का वो स्टार्ट हुआ है आपका 27 फरवरी से 2 मार्च तक का हुआ है, तो यहाँ पे 27 फरवरी इसका आंसर होना था। इसने पूछा वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट किसने कंडक्ट कराई थी, तो यूनाइटेड किंगडम ने कंडक्ट कराई थी, इसमें भारत के नरेंद्र मोदी ने भी हिस्सा लिया था। ओके, अब बात करते हैं शिव भोजन। शिव भोजन स्कीम किसने चलाई थी, कौन से स्टेट ने चलाई थी जिसमें गरीबों को 10 रुपए में दिया जाएगा, तो इसका आंसर है महाराष्ट्र ने ये स्कीम चलाई है शिव भोजन। 42 का आंसर है, इसमें पूछा कि इंडिया के कौन से एक्सीलेंस के लिए अवार्ड मिला है, ठीक है ना, तो यह आंसर आ जाएगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है, Indian council of forestry Dehradun, इन्होंने ही ये चीज़ क्या किया, एक्सेलेंस में वो किया है, ठीक है। लैंड लिटिगेशन का क्वेश्चन आप पढ़ लेना पेपर में, मैं आपको जल्दी जल्दी आंसर बता रहा हूँ। Who is the father of the Indian space programme, तो आंसर है डॉक्टर विक्रम साराभाई, ठीक है। अ, इन्होंने समझ लिया होगा सतीश धवन केंद्र है आपका, तो वो, वो नहीं है, वो आपका आ, क्या है आपका लॉन्चिंग पैड है, लेकिन डॉक्टर विक्रम साराभाई क्या थे, father of Indian space programme के फादर थे, ठीक है ना। Innovation contest dare to dream किसने चलाई थी, तो ये डीआरडीओ ने चलाई है, तो इसका आंसर हो जाएगा डीआरडीओ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए कौन सी आ, कौन से आईआईटी ने किया है, तो IIT Gandhinagar. IIT Gandhinagar basically DRDO ने ये क्या डेवलप किया, लेकिन इसमें आईआईटी गांधीनगर का भी हिस्सा था, ठीक है। Which of the following cities the top the performer in the ease of living index, तो इनका आंसर है बैंगलोर। बैंगलोर ने क्या था, पुणे जो दूसरा था, ठीक है, पुणे दूसरा था और बैंगलोर पहला था। 46 का हो जाएगा बी। 47 का होगा घर घर निगरानी। घर घर निगरानी किसने चलाई थी, पंजाब गवर्नमेंट ने चलाई थी। और आपके जो अभी आ, पुराने कहते हैं सीएम थे पंजाब के, आप लोग कमेंट करके बताओगे पुराने सीएम कौन थे पंजाब के, ठीक है ना। अभी तो चिन्ना है, ठीक है, तो उससे पहले जो थे, उनसे पहले जो थे उन्होंने ये क्या कहते हैं, ये स्कीम लॉन्च की थी कहाँ पे, पंजाब में। तो इसका आंसर हो जाएगा 47 का ए। 48 के बारे में बात करें कि किसको यहाँ पे प्लेयर ऑफ द अवार्ड मिला है 2019 का, तो उसका आंसर हो जाएगा मनप्रीत सिंह को, 48 का ए आंसर। 49, 49 का अगर मैं बारे में बात करूँ तो 49 के बारे में बात होगी, Hyundai Motors ने किया है, अभी रिसेंटली चला था ये, उबेर के साथ एक टेक्नोलॉजी का मिलके क्या कहते हैं उन्होंने एयर टैक्सी का एक आ, डेमो दिखाया था, ठीक है, तो आप जाके यूट्यूब पे देख सकते हो वो डेमो। बात करते हैं 50 की, 50 the Nobel prize of the medicine 2020 के लिए मिला है, तो इसके लिए आंसर है ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए, तीनों को मिला था ये अवार्ड, ठीक है। अब बात करते हैं 51 की, तो 51 का जो आंसर होगा वो हो जाएगा, बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, तो आंसर हो जाएगा बी। ओके, 52, 52 का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 63 बाई 256। और 53 के बारे में बात करूं तो 53 में बिल्कुल आंसर सही होगा, नन ऑफ द अबव. 54 के बारे में बात करता हूं तो 54 का जो आंसर होगा गाइस, ये तो देखते ही पता चल रहा था, इसका आंसर होगा डी, ठीक है, 54 का हो जाएगा डी। 55 के बारे में बात करूं तो 55 के अगर मैं बारे में बात करूं तो इसका आंसर होगा 35 लाख रुपए, ठीक है। ओके, 56 के बारे में बात करूं, इस 56 को मैंने सॉल्व किया तो इसका आंसर आ जाएगा डी आपका 13 बाई 11। ओके ओके गाइज, आपको साइज अब, अब दिख रहा होगा ढंग से। तो अभी बात करते हैं 55 क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा 57 का आंसर हो जाएगा डी। अगर हम 58 के बारे में बात करें तो 58 का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, 5 लाख रुपए। इसका डिटेल सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, मैं अपनी आप मुझे कमेंट करके बताना कि डिटेल सॉल्यूशन दो, मैं आपको डिटेल सॉल्यूशन दे दूंगा, ठीक है ना। 59 का जो आंसर हो जाएगा गाइज, तो 59 का होगा बी, बिल्कुल चार by four one by one ratio में होगा, तो 59 का हो जाएगा बी। ओके, सिक्सटी, सिक्सटी कहाँ गया, ये रहा 60, तो 60 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी आपका। ये मेरे पास सेट बी है, आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन को, तो 60 का हो जाएगा बी। 61, 61 का जो आंसर हो जाएगा गाइज वो हो जाएगा आपका ए, ठीक है। सिक्सटी, सिक्सटी टू के बारे में बात करें तो 62 का आंसर हो जाएगा आपका सी। 63 का अगर मैं बारे में बात करूं तो 63 का हो जाएगा आपका ए। 64 के बारे में बात करूं तो यहाँ पे होगा डबल, ठीक है, 64 का हो जाएगा आपका बी। 65 का जो आंसर होगा गाइज आपका वो हो जाएगा आपका सी, ठीक है। 66 के बारे में आंसर होगा गाइज ये हो जाएगा आपका सी। ओके के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 67, 67 का जो आंसर आएगा गाइज वो आ जाएगा आपका बी, वन बाई टू रेशियो में होगी। 68 के बारे में बात करेंगे अगर हम तो 68 के बारे में आएगा नन ऑफ द अबव, ठीक है। इसमें से थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, मे बी मेरे से अगर कैलकुलेशन में मिस्टेक हो गई तो आंसर चेंज हो सकता है, लेकिन जब मैंने इसको क्वेश्चन को किया तो मेरा आंसर एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास आ रहा था, जो कि यहाँ नन ऑफ द अबव में हो जाएगा। 69 के बारे में करेंगे तो 69 का जो आंसर है गाइज वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, 20,000, ठीक है।
सेवेंटी की तरफ चलते हैं तो सेवेंटी की तरफ जो आंसर आएगा आपका वो आ जाएगा A five nine seven five zero. Seventy one के बारे में बात करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा गाइस sixty four thousand. Seventy two के बारे में अगर हम बात करेंगे, सेवेंटी टू क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे तो आपका आंसर जो हो जाएगा गाइस वो हो जाएगा D, none of the none of these हो जाएगा। ओके, ओ सॉरी, इसमें से नन ऑफ दीज मतलब कोई चेंज नहीं आएगा, इसे डबल, अच्छा सॉरी नन ऑफ दीज ही रहेगा, सेवेंटी टू का डी रहेगा। सेवेंटी थ्री के अगर हम बारे में बात करें तो ट्वेंटी थ्री परसेंट रहेगा। ओके, सेवेंटी थ्री का बी ऑप्शन आएगा, सेवेंटी थ्री। सेवेंटी फोर के अगर हम बात करें तो देखो गाइज यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊंगा जब मैं डिटेल सॉल्यूशन दूंगा तो आप आंखों ही आंखों से और मतलब बिना पेन लगाए हुए भी ये क्वेश्चन कर सकते हैं। सेवेंटी फोर का सी ऑप्शन। सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का बिल्कुल आठ परसेंट के आसपास आपका माइनस आठ परसेंट होगा तो आपका सेवेंटी फाइव का ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सेवेंटी सिक्स के बारे में अब हम इंग्लिश सेक्शन शुरू कर रहे हैं तो सेवेंटी सिक्स का जो आंसर होगा गाइज वो होगा सी, बियर और बेयर। ठीक है, बेयर मतलब खाली होता है, ठीक है ना। और सेवेंटी सेवन के बारे में पैसिफाई, अगर आपने मेरी यूट्यूब चैनल पे वीडियोस डली थी, मैंने बहुत सारी वर्ड मीनिंग कराई है बच्चों के लिए जो एग्जाम पूछी जाती है, तो पैसिफाई का मतलब था कुछ चीज़ को शांत करना, ठीक है। और यहाँ पे शांत करना पूछा और यहाँ पे पूछा सिमिलर वर्ड, तो सिमिलर हो जाएगा कामनेस, ठीक है। सेवेंटी सेवन का सी। सेवेंटी एट का मतलब है ड्यूबियस मतलब डाउटफुल और रिलायबल, बिल्कुल ये सही है कि रिलायबल होना किसी के ऊपर, ठीक है। और सेवेंटी नाइन का बिल्कुल सी सही होगा, अट्रैक्ट एंड रिगार्डिंग, ठीक है। और एट्टी का मतलब विल्ट मतलब होता है किसी को खत्म कर देना, मुरझा देना, दैट इज एग्जॉस्टेड, बिल्कुल सही है। यहाँ पे जो एटी वन का डैपल्ड का मतलब पूछा था, इसका मतलब था पैचेस, कुछ मतलब स्ट्रेंज होना, अलग सा होना, ठीक है ना। तो एट्टी वन का जो जाएगा वो ए हो जाएगा। एट्टी टू का बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन। एट्टी थ्री का गाइस यहाँ पे मुझे जो ये जो PDF मिली थी उसमें से थोड़ा सा कटा हुआ था, तो मैं नहीं जानता क्वेश्चंस क्या है, लेकिन जो मैंने अजम्पशन लगाया इसमें पूछा हुआ है कि मार्केटिंग, मार्केटिंग क्या स्ट्रेटेजीज क्यों अपनाई थी, तो शायद इसका आंसर ए हो सकता है, बट I am doubtful क्योंकि मुझे क्वेश्चन साफ नहीं दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। और एटी फोर के बारे में बात करते हैं तो एटी फोर के बारे में पूछा है तो इसमें पूछा कि कौन सा एवरी वीक वो केक हर हफ्ते बनाती है, तो जब भी कभी भी आपका ओके गाइस, तो यहाँ पे आपका सिंपल प्रेजेंट टेंस में था तो ये हमेशा चेंज होगा, चेंज होगा, cakes are baked, option A होना था इसका आंसर, ठीक है। और बात करते हैं इवॉल्व की। इवॉल्व का मतलब होता है किसी चीज़ का खिलना वगैरह, किसी चीज़ का इन्वॉल्व होना, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अपोजिट पूछा था तो इसका आंसर हो जाएगा ब्लॉक, ब्लॉक करना, किसी चीज़ को खुलने ना देना। रेपरक्रेट क्या होता है, रेपरकशन या रेपरक्रेट होता है किसी चीज़ से रिपर रिकवर करना, ठीक है ना। उसका मतलब क्या होता है, आपको रिकवर करना। जैसा अगर आप बीमार हो तो आप बीमार हो तो आप क्या करोगे, उस चीज़ से ठीक हो गए, रिकवर करोगे, तो यहाँ पे आंसर होना चाहिए था बी, ठीक है। एट्टी एट का हो जाएगा बी। अच्छा एटी सॉरी एटी फाइव छूट गया था, एटी फाइव यहाँ पे देख रहे हैं तो एटी फाइव का बिल्कुल यहाँ पे आपका आंसर सी होना चाहिए था। एट्टी सेवन का आपके बाद बिल्कुल बी होना चाहिए था, रेनेसेंस की स्पेलिंग पूछी हुई है और आपसे पूछा कि इनमें से कौन सा गलत है, तो यहाँ पे डी ही होना था। एटी नाइन का डी ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे क्योंकि यहाँ पे यहाँ अर्ली टुमारो मॉर्निंग का पूछा है तो वर्शिप्ड नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे टेंस की गलती है। 90 के बारे में बात करूँ तो इसमें से पूछा है कि इसमें से आपसे पूछा था इस प्रीकैरियस जो इटैलिक वर्ड में लिखा है इसका मीनिंग पूछी थी, आंसर बिल्कुल सही है जो कि इजीली लाइफ में सीख सकता है, ठीक है। वैसे भी प्रीकैरियस का, प्रिकॉशियस का मतलब जो होता है जो बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में एक्सट्रीमली बचपन में ही चीज़ें सीख जाता है, ठीक है ना, ईजिली जो बहुत ज़्यादा ईजिली चीज़ें सीख जाता है उसे बोलते हैं। ओके, 91 के बारे में बात करेंगे तो 91 का डी ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका। ह्यूमिलिएशन एंड डिसग्रेसफुल बिल्कुल सटीक बैठ रहा है यहाँ पे आपके फिलिंग द ब्लैंक्स में। 92 का जो होगा वो होगा आपका डी ऑप्शन, क्योंकि आउट ऑफ द हुड्स जो होती है guys, out of the hoods का मतलब होता है अभी भी प्रॉब्लम में होना, अभी का मतलब इकोनॉमी जो है वो सुधरी। यहाँ पे ये कहना चाहता है कि जो गवर्नर ने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जो इकोनॉमी है वो अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है, तो पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है येट एक नेगेटिव वर्ड है, ठीक है ना, नेगेटिव कंजक्शन है जो दिखाता है कि नेगेटिव बात हो रही है, तो नेगेटिव बात के लिए out of the of the hoods होना चाहिए कि वैसे भी आउट ऑफ द हुड्स जो होती है गाइज वो क्या होती है, एक ईडियम होता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर 92 का डी होना चाहिए था। बिजी, बिजी का मतलब होता है जो क्या होता है एकदम ऑक्यूपाइड रहता है, ठीक है ना, तो सिमिलर पूछा हुआ है तो बिजी क्या रहेगा, बिजी का मतलब है ऑक्यूपाइड, जो चीज़ ऑक्यूपाइड रहती है वो बिजी रहती है, ठीक है ना। तो 93 का बी हो जाएगा आपका। 94 के बारे में बात करेंगे तो ऑप्शन सी इज, 94 का जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, option C is the correct answer, ठीक है। यहाँ पे प्रैक्टिकल सोसाइटी के बारे में बात की है, ठीक है ना। One who is easily not please, जो बिल्कुल भी मतलब जल्दी से मानता नहीं है उसे बोलते हैं फेस्टिडियस। बहुत ही ज़्यादा वैसे लोग जो रहते हैं फेस्टिडियस, वो बिल्कुल भी किसी से मानते नहीं है। यहाँ पे 95 के बारे में बात करें तो इसमें सर्वलाइंस की स्पेलिंग बिल्कुल सही लिखी हुई है, 95 की बी। ओके गाइस, आगे चलते हैं। यहाँ पे 96 में पूछा है, मैंने 96 का बता दिया डी ऑप्शन। 97, 97 का भी देखो गाइस, यहाँ पे इसने यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा है purchasing of the additional floor space, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है reducing the amount of the floor space, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने रिड्यूस किया है, लेकिन यहाँ पे परचेजिंग एडिशनल फ्लोर स्पेस बता रहा है, जो कि ऑप्शन का नॉट इंप्लीमेंटेड पूछ रहा है, तो ऑप्शन यहाँ पे 97 का सी होना चाहिए था। 98 के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे, आ, बिल्कुल पैसेंजर और आ, ए ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सटीक बैठ रहा है आपके फिलिंग द ब्लैंक में, तो 98 का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। और यहाँ पे 100 का भी यहाँ पे बी ऑप्शन सही है। और यहाँ पे पूछा सिंक्रोनाइजेशन की स्पेलिंग, तो सिंक्रोनाइजेशन की स्पेलिंग बिल्कुल सी बिल्कुल सही थी, जो उन्होंने शायद से बाद में चेंज कर दी होगी, वो गलत हो गई होगी। तो गाइज यहाँ पे आपको मिल चुकी है इसकी कट ऑफ। मैं शाम को एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें कट ऑफ का डिस्कशन करूंगा, क्योंकि पेपर का क्वेश्चन लेवल अच्छा था, स्पेशली जो मैथ का सेक्शन है, मैथ के सेक्शन हर कोई छेड़ नहीं पाया होगा क्योंकि अच्छे अच्छे क्वेश्चन है उसमें, और आपका जीएस के भी थोड़े अच्छे क्वेश्चन थे, तो मैं आपको कट ऑफ शाम तक बना के दे दूंगा। डिटेल वीडियो चाहिए होगी तो आप लोग डिटेल वीडियो के लिए कमेंट कर देना, मैं आपको सारे के सारे डिटेल सॉल्यूशन पूरा करवा दूंगा, क्यों हुआ कैसे हुआ, जिसमें एक डेढ़ घंटे का टाइम लग जाता है, इसलिए मैं डिटेल सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूँ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट कट ऑफ वाली वीडियो के साथ। Okay guys, thank you so much.